जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त केबी और आइए इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। जनवरी 2020 में तटीय रक्षा अभ्यास सी विजिल 21 के किस संस्करण का आयोजन किया जाएगा? तो ये इसका होगा सेकंड एडिशन, यानी कि इस प्रश्न का option D, option B correct होगा। अब यहाँ पर अगर हम लोग सी विजिल 21 अभ्यास के बारे में बात करें तो हमारी जो 7500 किलोमीटर से ज़्यादा लंबी तटरेखा है उसकी हम किस प्रकार से सुरक्षा करेंगे या उसकी सुरक्षा को लेकर के हमारी कितनी बेहतर तैयारियां हैं, उसी की टेस्टिंग के लिए इसका आयोजन किया जा रहा है। तो 2019 में इसका पहला संस्करण हुआ था और अब जनवरी 2021 में इसके दूसरे संस्करण का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें हमारी नौसेना, इसके अलावा जो हमारा तटरक्षक बल है या फिर जो अन्य समुद्र से जुड़ी हुई एजेंसियां हैं, वे सारी इसमें पार्टिसिपेट कर रही हैं। थीम आपके लिए महत्वपूर्ण है, तो इसका इस वर्ष थीम है transition from peace to conflict. तो थीम भी आपको ध्यान रखनी है और सी विजिल 21 नाम का जो अभ्यास है उसके सेकेंड एडिशन का यहाँ पर आयोजन हो रहा है। इस वीडियो की जो PDF है वह आपको मिल जाएगी टेलीग्राम के ऊपर। तो टेलीग्राम पर आपको सर्च करना है KV GuruJi, जहां से आप इसके PDF को डाउनलोड कर सकते हैं। और आज का ये जो हमारा वीडियो है वह कर्नाटक राज्य स्पेशल होगा, यानी कि जो भी आपके कर्नाटक राज्य से पिछले साल के Current Affairs हैं जो आपकी सभी प्रकार की परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण हैं, उन्हें हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। अगला प्रश्न है, भारत सरकार के द्वारा बहत्तरवें गणतंत्र दिवस पर मुख्य अतिथि के रूप में किसे आमंत्रित किया गया? तो भारत सरकार ने जो यूके के पीएम हैं बोरिस जॉनसन साहब, उनको आमंत्रित किया था, लेकिन उनके यहाँ पर कोविड नाइन्टीन का एक नया स्ट्रेन पाया गया, जिसके कारण उन्होंने अपने दौरे को रद्द कर दिया। तो जाहिर सी बात है किसी को यहाँ पर इनवाइट किया जाना था, तो भारत सरकार के द्वारा सूरीनाम देश के जो वर्तमान में राष्ट्रपति हैं, जिनका नाम है चंद्रिका प्रसाद संतोखी, जिन्हें हम लोग चांद संतोखी के नाम से भी जानते हैं, उन्हें अब इनवाइट किया गया है। तो ये आप देख सकते हैं, ये है चांद संतोखी और पिछले साल जब ये राष्ट्रपति बने थे 60 वर्ष की आयु में, तब जाकर के इन्होंने की थी शादी। तो ध्यान रखिएगा, चंद्रिका प्रसाद संतोखी ये हमारे इस वर्ष के बहत्तरवें रिपब्लिक डे के अवसर पर चीफ गेस्ट के रूप में शामिल होंगे। और अगर आपको याद हो तो 9 जनवरी को हमारे यहाँ पर प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है और उसी अवसर पर इस बार हमारे यहाँ पर राष्ट्रीय प्रवासी सम्मेलन का आयोजन किया गया, जो कि वर्चुअली आयोजित हुआ था और उसमें भी मुख्य अतिथि के रूप में शामिल हुए थे चंद्रिका प्रसाद संतोखी। तो उसी दौरान इनसे यहाँ पर बात की गई थी और अब लगभग ये तय हो चुका है कि इस वर्ष के हमारे गणतंत्र दिवस के परेड में चंद्रिका प्रसाद संतोखी जी मुख्य अतिथि के रूप में शामिल होंगे। 2020 में कौन था? तो जेयर बोल्सोनारो जो कि ब्राजील के राष्ट्रपति हैं, वे मुख्य अतिथि के रूप में शामिल हुए थे। और 2019 की बात करते हैं तो सिरिल रामाफोसा जो कि दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति हैं, वे मुख्य अतिथि के रूप में हमारे यहाँ पर शामिल हुए थे। तो इनके नाम भी आपको ध्यान रखना है।
अगला प्रश्न है, किस देश के द्वारा विश्व बैंक व संयुक्त राष्ट्र के साथ मिलकर वन प्लेनेट सम्मेलन का आयोजन किया गया? तो इस सम्मेलन का आयोजन अभी किया गया है फ्रांस के द्वारा। तो इस प्रश्न का ऑप्शन सी करेक्ट होगा। तो फ्रांस की राजधानी पेरिस में इसका वर्चुअली आयोजन किया गया और इस दौरान जो हमारे यूएन के महासचिव हैं, यानी कि जो संयुक्त राष्ट्र के सेक्रेटरी जनरल हैं एंटोनियो गुटेरस पुर्तगाल के, फ्रांस के जो राष्ट्रपति हैं इमैनुअल मैक्रॉन और विश्व बैंक के जो अध्यक्ष हैं डेविड मालपस, इनके द्वारा इसका उद्घाटन किया गया। अब वन प्लेनेट सम्मेलन की बात करते हैं तो अगला दशक यानी कि जो हमारा आने वाला दशक है उसमें किस प्रकार से हम वैश्विक स्तर पर जैव विविधता के लिए लक्ष्य को निर्धारित करें, यानी कि किस प्रकार से बायोडायवर्सिटी के लिए हमारे गोल्स हों, उनको तय करने के लिए इसकी शुरुआत 2017 में की गई थी। किसके द्वारा? फ्रांस के द्वारा शुरुआत की गई थी विश्व बैंक और संयुक्त राष्ट्र के साथ में मिलकर के। तो ध्यान रखिएगा 2017 में जो इसकी पहली बैठक थी वह आपके फ्रांस की राजधानी पेरिस में हुई थी, दूसरी वाली जो है वह अमेरिका के न्यूयॉर्क में हुई थी और तीसरी बैठक इसकी हुई थी केन्या के नैरोबी में 2019 में। तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि वन प्लेनेट नाम का जो सम्मेलन है इसका आयोजन फ्रांस के द्वारा विश्व बैंक और संयुक्त राष्ट्र के साथ में मिलकर के किया जाता है। फ्रांस की राजधानी क्या है तो ये मैंने आपको बता ही दिया, पेरिस है और यहाँ के राष्ट्रपति हैं इमैनुअल मैक्रॉन। अगला प्रश्न है, इक्यावनवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में फोकस देश कौन होगा? तो बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान रखिएगा फोकस देश होगा हमारा पड़ोसी बांग्लादेश। तो इस प्रश्न का ऑप्शन ए करेक्ट होगा। अब यहाँ पर आपको 3 से 4 पॉइंट ध्यान रखने हैं। पहले तो आप ये ध्यान रखेंगे कि ये इसका इक्यावनवां संस्करण होगा और जो हमारे यहाँ पर इंडियन इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल आयोजित होता है इसका आयोजन प्रत्येक वर्ष किया जाता है गोवा में। कौन करता है आयोजन? तो जो हमारे यहाँ पर सूचना और प्रसारण मंत्रालय है उसके द्वारा गोवा सरकार के साथ मिलकर के इसका आयोजन किया जाता है। इस वर्ष 16 से लेकर के 24 जनवरी 2021 तक इसका आयोजन किया जाएगा। तो फोकस देश कौन है? तो फोकस देश होगा बांग्लादेश। इसके अलावा आप ध्यान रखेंगे कि अर्जेंटीना के जो फिल्म निर्माता हैं पाब्लो सीसर, वे इस बार के अंतर्राष्ट्रीय जूरी के अध्यक्ष होंगे, जिसमें हमारे देश के भी एक सिंगर शामिल हैं, तो उनका नाम आप नीचे कमेंट में बताएंगे। ओपनिंग मूवी की बात करते हैं तो ओपनिंग फिल्म के रूप में यहाँ पर प्रीमियर किया जाएगा अदर राउंड को, जो कि डेनमार्क की मूवी है, और क्लोजिंग फिल्म के रूप में वाइफ ऑफ ए स्पाई नाम की जो मूवी है जापान की, उसको यहाँ पर प्रीमियर किया जाएगा। तो ये सारे पॉइंट आपको ध्यान रखने हैं क्योंकि इन सभी से प्रश्न पूछे जाते हैं। अगला प्रश्न है, जनवरी 2021 में किस राज्य में चेरी ब्लॉसम माओ महोत्सव का आयोजन किया गया? तो ये जो त्यौहार है वह अभी आयोजित किया गया है मणिपुर राज्य में, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन बी करेक्ट होगा। अब आपको यहां पर यह ध्यान रखना है कि जो अभी अंतर्राष्ट्रीय चेरी ब्लॉसम महोत्सव हुआ था वो हमारे मेघालय की राजधानी शिलोंग में आयोजित किया गया था, लेकिन इसका नाम है चेरी ब्लॉसम माओ महोत्सव और ये अभी आयोजित हुआ है मणिपुर में। तो मणिपुर में कहाँ? मणिपुर में एक जिला है जिसका नाम है सेनापति जिला और यहीं पर आपको मिलेगा माओ क्षेत्र। तो माओ क्षेत्र में हमारे चेरी ब्लॉसम के पुष्प पाए जाते हैं, यानी कि ये जो माओ क्षेत्र है वह इसी के लिए प्रसिद्ध है और इसीलिए अभी यहाँ पर चेरी ब्लॉसम माओ महोत्सव का आयोजन किया गया। तो मणिपुर के मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह के द्वारा यहाँ पर इसका वर्चुअली उद्घाटन किया गया है। मणिपुर की बात करते हैं तो इसकी राजधानी आपको इम्फाल में मिलेगी। सीएम यहाँ पे है एन बीरेन सिंह और नजमा हेपतुल्ला यहाँ की हैं गवर्नर। और चेरी ब्लासम माओ महोत्सव की बात करते हैं तो 2017 में पहली बार इसका आयोजन किया गया था। आयोजन कौन करवाता है? तो department of tourism, Indian council of cultural relation Shillong है, इनके द्वारा मिलकर के इसका आयोजन मणिपुर के सेनापति जिले में किया जाता है। अगला प्रश्न है, जनवरी 2021 में 146 राष्ट्रीय पार्क और वन्य जीव अभ्यारण्य पर जारी मैनेजमेंट इफेक्टिवनेस इवैल्यूएशन रिपोर्ट किसने जारी किया? तो इसे जारी किया है हमारे वन, पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन मंत्री प्रकाश जावड़ेकर जी ने, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन सी करेक्ट होगा। तो पहले आप ये समझिए कि ये रिपोर्ट है क्या। नाम से आप समझ सकते हैं, इसका नाम है मैनेजमेंट इफेक्टिवनेस इवैल्यूएशन ऑफ एक सौ, one forty six national parks and wild life sanctuary in India 2080 and 2019। यानी कि हमारे यहाँ पर जो भी संरक्षित क्षेत्र हैं, संरक्षित क्षेत्र कौन से होते हैं? जिनको भारत सरकार के द्वारा एक प्रकार के प्रोटेक्टेड एरिया के रूप में घोषित किया जाता है, उनके ऊपर ये रिपोर्ट जारी की गई। तो रिपोर्ट में ये बताया गया कि वर्तमान में हमारे देश में कुल 903 संरक्षित क्षेत्र हैं, जिनमें से 101 आपके नेशनल पार्क्स हैं, पाँच सौ तिरपन आपकी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हैं, छियासी यहाँ पर कंजर्वेशन रिजर्व हैं और एक सौ तिरसठ यहाँ पर है कम्युनिटी रिजर्व। ये यहाँ पर रिपोर्ट में बताई गई। रिपोर्ट में ये भी बताया गया कि जो हमारे यहाँ पर टोटल प्रोटेक्टेड एरिया है वह हमारे भारत के कुल एरिया का है पाँच परसेंट। और अगर हम लोग इस रिपोर्ट की बात करते हैं तो जो हमारे यहाँ पर वन, पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय है उसके द्वारा wild life institute of India के साथ में मिलकर के इसे निर्मित किया गया था और इसे हमारे केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर जी ने अभी जारी किया है। तो रिपोर्ट में आपको ध्यान रखना है कि इसमें हमारे यहाँ पर जो पांच नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हैं उनके बारे में बताया गया है। तो ध्यान रखिएगा, जो वेस्ट बंगाल का जलदपारा नेशनल पार्क है ये हमारे यहाँ का सर्वश्रेष्ठ राष्ट्रीय पार्क रहा है, यानी कि जो भी संरक्षण के सारे उपाय होते हैं उनको यहाँ पर बेहतर ढंग से लागू किया गया है।
रायगंज वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो कि आपको पश्चिम बंगाल में मिलेगा, ये रहा है दूसरे स्थान पे। सैंज वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो कि हिमाचल प्रदेश में है, ये रहा है तीसरे स्थान पे। ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क की बात करते हैं तो ये भी हिमाचल प्रदेश में है, ये आपका रहा है चौथे स्थान पे। और तीर्थन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की बात करें तो ये भी हिमाचल प्रदेश का है और ये रहा है पाँचवें स्थान पे। तो यहाँ पर आपको कम से कम पहले वाले का नाम तो जरूर ध्यान रखना है, जो कि है जलदपारा नेशनल पार्क, और इसे अभी हमारे देश के सर्वश्रेष्ठ राष्ट्रीय पार्क के रूप में घोषित किया गया है। अगला प्रश्न है, इंटरनेशनल क्रिकेट परिषद के बोर्ड में बीसीसीआई के आधिकारिक प्रतिनिधि के रूप में किसे चुना गया? तो यहाँ पर चुना गया है जय शाह को। किसे? जय शाह को यहाँ पर चुना गया है, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन डी करेक्ट होगा। अब जय शाह है कौन? तो जय शाह वर्तमान में बीसीसीआई के सचिव हैं। कौन है? बीसीसीआई के सचिव हैं और ये भारत के बहुत ही महान खिलाड़ी रहे हैं। कौन? जय शाह साहब। तो जरा इनके बारे में आप थोड़ा नीचे कमेंट में बताइएगा। तो मामला क्या हुआ, दरअसल जो आईसीसी है, यानी कि जो इंटरनेशनल लेवल पर क्रिकेट को गवर्निंग करने वाली बॉडी है, इसमें जो हमारे विभिन्न देश होते हैं उनके क्रिकेट बोर्ड से कोई एक व्यक्ति प्रतिनिधि के रूप में कार्य करता है। तो अभी तक हमारे जो बीसीसीआई के अध्यक्ष हैं यानी कि सौरभ गांगुली, वे इसमें प्रतिनिधि के रूप में कार्य कर रहे थे, लेकिन उनकी हेल्थ यहाँ पर थोड़ी सी खराब हुई, जिसके कारण बीसीसीआई के जो वर्तमान सचिव हैं जय शाह, उनको यहाँ पर आईसीसी में एक नए प्रतिनिधि के रूप में नियुक्त कर दिया गया है बीसीसीआई की तरफ से। बीसीसीआई की बात करते हैं तो इसकी स्थापना दिसंबर 1928 को हुई थी। मुख्यालय आपको मिलेगा मुंबई में और इसके अध्यक्ष हैं सौरभ गांगुली। अगला प्रश्न है, जनवरी 2021 में इनमें से किसने 150 देश, राजधानी और उसके झंडे को चिन्हित करके एक नया रिकॉर्ड स्थापित किया? तो ये रिकॉर्ड बना दिया है अभी प्रेशा खेमानी ने। किसने? प्रेशा खेमानी ने। तो इस प्रश्न का ऑप्शन ए करेक्ट होगा। अब पुणे की एकमात्र 5 वर्ष की बच्ची है प्रेशा खेमानी और इन्होंने 4 मिनट और 17 सेकंड के भीतर 150 देश और उनकी राजधानी के नाम बताए। इसके अलावा उन देशों के जो भी नेशनल फ्लैग हैं, यानी कि जो भी उनके राष्ट्रीय ध्वज हैं, उनकी पहचान कर ली है। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि मात्र 5 वर्ष की आयु में प्रेशा खेमानी ने यहाँ पर यह रिकॉर्ड बना दिया है। तो और इसी के लिए इन्हें वर्ल्ड रिकॉर्ड इंडिया बुक के द्वारा youngest kid to identify flags and country names के अवार्ड से सम्मानित किया गया। अब यहाँ पर हमारी बच्चियों की बात हुई है तो कुछ अन्य बच्चियों के नाम भी आपको ध्यान रखने हैं, जैसे कि भारतीय मूल की है गीतांजलि राव। कहाँ की? भारतीय मूल की अमेरिकी है गीतांजलि राव, जिनको अभी टाइम मैगजीन के द्वारा पहली बार किड ऑफ द ईयर के रूप में चुना गया है। तो ये आपको जरूर ध्यान रखना है। अभिजीता गुप्ता की बात करते हैं तो इन्हें अभी विश्व की सबसे कम उम्र की लेखक के रूप में मान्यता दी गई है। फ्रेया ठकराल की बात करते हैं तो ये 13 वर्ष की बच्ची हैं दिल्ली की, जिनको 2020 में डायना पुरस्कार से सम्मानित किया गया। किसे? फ्रेया ठकराल को। तो इन सभी बच्चियों के नाम आपको याद रखने हैं।
अगला प्रश्न है, ओलंपिक चैंपियन अग्नेस कैलेटी, जिन्होंने अभी हाल ही में अपना सौवां जन्मदिन मनाया, किस खेल से संबंधित है? तो ये हमारी एक जिम्नास्टिक थी ग्रीस देश की, और इन्होंने अभी अपना सौवां जन्मदिवस मनाया है, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन बी करेक्ट होगा। अब इनका नाम इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है कि जितने भी हमारे ओलंपिक के खिलाड़ी रहे हैं, यानी कि जिन्होंने पदक जीता है, उसमें ये सबसे ज़्यादा उम्रदराज खिलाड़ी हैं। कहाँ की हैं? ग्रीस की नहीं, ये सॉरी हंगरी की हैं। कहाँ की हैं? हंगरी देश की ये खिलाड़ी हैं। तो अग्नेस कैलेटी जी की बात करते हैं तो ये जिम्नास्टिक की एक बहुत ही महान खिलाड़ी रही थी। उन्नीस सौ बावन में जो आपका हेलसिंकी ओलंपिक हुआ, 1956 में जो आपका मेलबर्न ओलंपिक हुआ था, इसमें इन्होंने कुल 10 पदक जीते थे और इन 10 पदकों में से 5 आपके थे स्वर्ण पदक। तो इनका नाम आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। हंगरी देश की ये वर्तमान में खिलाड़ी हैं और सौवां जन्मदिन अभी इन्होंने मनाया है और ये एक जिम्नास्टिक की खिलाड़ी थी। अगला प्रश्न है, ढाका मैराथन 2021 में किस राज्य की जिगमेट डोलमा ने चौथा स्थान प्राप्त किया? तो ये आप देख सकते हैं जिग्मा डोलमेट को, जो कि है लद्दाख की, और इन्होंने अभी ढाका मैराथन 2021 में चौथा स्थान प्राप्त किया है। तो इस प्रश्न का ऑप्शन डी करेक्ट होगा। अब बांग्लादेश के जो जनक हैं, जिन्हें हम लोग शेख मुजीबुर रहमान के नाम से जानते हैं, तो हुआ क्या था कि 1971 में आपको याद होगा कि जब वहाँ पर बांग्लादेश की आज़ादी को लेकर के थोड़ी सी मांग उठी थी और जब चुनाव जीत गए थे शेख मुजीबुर रहमान और इन्होंने सत्ता को सौंपने की बात कही थी, तो जो पाकिस्तान के उस समय के प्रशासन थी उन्होंने इन्हें पकड़ करके जेल में बंद कर दिया था। और उसके बाद में बांग्लादेश लिबरेशन वार होता है, जिसमें बांग्लादेश की विजय होती है और बांग्लादेश एक स्वतंत्र देश बनता है। और उसके कुछ समय बाद यानी कि 1972 में जाकर के जो शेख मुजीबुर रहमान हैं उनको पाकिस्तान के द्वारा छोड़ा जाता है। तो इन्होंने घर वापसी की थी, यानी कि बांग्लादेश में वापसी की थी, और उसी के उपलक्ष्य में ढाका मैराथन का आयोजन किया जाता है। तो इस बार जो ढाका मैराथन आयोजित किया गया, इसमें पुरुष वर्ग में मोरक्को के हैं हिचम लखोई, वे विजेता रहे। महिला वर्ग की बात करते हैं तो केन्या के हैं एंजेला जिम असंडे, वह यहाँ पर विजेता रही हैं। मैराथन हमारा एक 42 किलोमीटर की दौड़ होती है। वहीं पर अपने देश भारत की जिगमेट डोलमा की बात करते हैं तो जो लद्दाख की पुलिस है उसमें इस समय ये एसपीओ के पद पर तैनात हैं, जो कि इस दौड़ में रही हैं चौथे स्थान पे। तो बस आप इनका नाम ध्यान रखेंगे कि ये है चौथे स्थान पर। अगला प्रश्न है, जनवरी 2021 में प्रकाशित पुस्तक gazing eastwards of Buddhist monks and revolutionaries in China 1957 के लेखक कौन है? तो बस आपके सामने जब भी किसी भी बुक का नाम आए तो वहां पर इतना लंबा नाम आपको नहीं ध्यान रखना है, आपको सिर्फ यहाँ पे शुरुआत के अक्षर ध्यान रखने हैं, यानी कि गेजिंग ईस्टवर्ड आपको ध्यान रखना है। और इस पुस्तक को लिखा है रोमिला थापर ने। किसने? रोमिला थापर के द्वारा लिखा गया, जो कि इस समय जेएनयू में प्रोफेसर के रूप में कार्यरत हैं और उन्होंने ही इस किताब को लिखा है। किताब में क्या बताया है तो 1957 में ये गई थी चाइना, एक श्रीलंका के अपने दोस्त के साथ में, और उस समय चाइना में जो बुद्ध धर्म के दो मठ थे वहां पर बिताए गए अपने समय के बारे में इन्होंने इस किताब में लिखा है। इसके अलावा आप दो किताबों के बारे में और ध्यान रखेंगे। एक तो है राइट अंडर our nose, जिसे आरबीआई के महानिदेशक आर गिरधरन जी के द्वारा लिखा गया, तो ये पुस्तक महत्वपूर्ण है। और एक पुस्तक अभी और प्रकाशित हुई है जिसका नाम है making of a general and Himalayan echo, और इस पुस्तक को लिखा है एलजी यानी कि लेफ्टिनेंट जनरल कोनसम हिमालय सिंह ने। तो ये दोनों पुस्तकें भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न है, जनवरी 2021 में किस राज्य की कैबिनेट ने वन टाइम सेटलमेंट स्कीम को मंजूरी दिया? तो इस स्कीम को मंजूरी दिया है यहाँ पर पंजाब की गवर्नमेंट ने, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन सी करेक्ट होगा। अब ये स्कीम है क्या? तो देखिए, जो हमारे राज्यों में व्यापारी होते हैं उनको टैक्स देना पड़ता है हमारे राज्य सरकारों को या फिर केंद्र सरकारों को। तो पंजाब में आपके दो इसके लिए एक्ट हैं, एक तो है Punjab value added tax act 2005 और एक है सेंट्रल सेल्स टैक्स एक्ट 1957, 56। तो इन दोनों टैक्स के अंतर्गत बकाया, बकाया राशियों के भुगतान के लिए यहाँ पर वन टाइम सेटलमेंट स्कीम को मंजूरी दिया है पंजाब की कैबिनेट ने। अब इसमें खास बात क्या है? तो इसमें खास बात यह है कि अगर कोई भी व्यापारी जिसका 1 लाख तक का बकाया है, अगर वह अपने टैक्स को जमा करता है तो 90% तक की उसे छूट दी जाएगी। इसके अलावा जो भी उसके ऊपर इंटरेस्ट लगाया गया है या जो भी उसके ऊपर जुर्माना लगाया गया है उसमें 100% की छूट पंजाब राज्य की सरकार के द्वारा दी जाएगी। तो मुख्य रूप से उद्देश्य यही है कि जो भी बकाया राशि है यहाँ पर ट्रेडर्स की, वह जल्दी से जल्दी जमा हो सके। पंजाब राज्य की बात करें तो राजधानी आपको चंडीगढ़ में मिल जाएगी। राज्यपाल हैं बीपी सिंह बदनौर, मुख्यमंत्री यहाँ के हैं कैप्टन अमरिंदर सिंह। लोकसभा में यहाँ पर 13 सीटें हैं, राज्यसभा में यहाँ से 7 सीटें हैं और यहाँ की विधानसभा में आपको 117 सीटें मिलेंगी। उच्च न्यायालय आपको चंडीगढ़ में मिलेगा और मुख्य न्यायाधीश यहाँ के हैं रविशंकर झा। रामसर स्थल आपको कई सारे मिलेंगे, जैसे कि नागल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, हरिके वेटलैंड है, केशोपुर मियानी कम्युनिटी रिजर्व है, ब्यास कम्युनिटी रिजर्व है, नांगल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और रोपड़ वेटलैंड है। तो ये सारे यहाँ के रामसर स्थल हैं। स्वर्ण मंदिर यहाँ का सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध मंदिर है। त्योहारों की बात करते हैं तो होला मोहल्ला, बैसाखी, लोहड़ी और गुरु पूरब यहाँ के प्रसिद्ध त्यौहार हैं। कुछ अन्य महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में बात करें तो पुलित्जर पुरस्कार विजेता लेखक और पत्रकार थे नील सिहान जी, जिनका अभी हाल ही में निधन हो गया है।
और मैं आपको बता दूं कि जो भी हमारे निधन वाले क्वेश्चन होते हैं बेसिकली उनसे प्रश्न आपके बैंकिंग वाले एग्जाम में ही पूछे जाते हैं। तो जो भी हमारे अन्य एग्जाम की तैयारी करने वाले लोग हैं उनको इनके ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस नहीं करना है। हाँ, कोई अगर बहुत ज़्यादा फेमस पर्सनालिटी है जिसकी डेथ हुई है तो उनके बारे में आप जरूर ध्यान रखेंगे, जैसे कि पिछले साल केशवानंद भारती जी की डेथ हो गई थी, तो इस प्रकार के या फिर किसी राज्यों के सीएम या फिर पूर्व सीएम इनकी डेथ हो जाए तो उनके बारे में आपको ध्यान रखना है। आरबीआई के द्वारा महाराष्ट्र का एक बैंक है जिसका नाम है वसंत दादा नगरी सहकारी बैंक, यानी कि यह एक कोऑपरेटिव बैंक था जिसके लाइसेंस को अभी आरबीआई के दिशा निर्देशों को न मानने के कारण निलंबित कर दिया गया है। माइक्रोसॉफ्ट कंपनी जो कि अमेरिका की एक टेक कंपनी है, इसके द्वारा वर्चुअल ब्रेकआउट रूम सर्विस को भी शुरू किया गया है। और शुभ्रा शर्मा को वर्ष 2020 के युवा वैज्ञानिक दो हज़ार, युवा वैज्ञानिक पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो ये पॉइंट भी आप थोड़ा सा याद रखेंगे। अब चलिए आज हम लोग कर्नाटक राज्य से संबंधित जो भी आपके Current Affairs हैं उनको यहाँ पर डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कर्नाटक राज्य की राजधानी की। तो कर्नाटक की जो राजधानी है वह आपको मिल जाएगी बेंगलुरु में। कहाँ पर है? इसकी राजधानी है बेंगलुरु में। राज्यपाल की बात करें तो वाजू भाई वाला यहाँ के वर्तमान में राज्यपाल हैं। कौन? वाजू भाई वाला यहाँ के हैं राज्यपाल। मुख्यमंत्री की बात करते हैं तो बी एस येदियुरप्पा वर्तमान में यहाँ के हैं मुख्यमंत्री। लोकसभा में यहाँ से 28 सीटें हैं, राज्यसभा में यहाँ से 12 सीटें हैं। इसके अलावा विधानसभा में यहाँ से 224 सीटें हैं और यहाँ विधान परिषद भी है जिसमें आपको 75 सीटें मिलेंगी। मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो अभय श्रीनिवास ओका यहाँ के मुख्य न्यायाधीश हैं और उच्च न्यायालय आपको मिल जाएगा बेंगलुरु में। राष्ट्रीय पार्क की बात करें तो कई टाइगर रिजर्व की पहले बात करते हैं तो कई सारे टाइगर रिजर्व मिलेंगे, जैसे कि डांडेली अंसी है, भद्रा है, बांदीपुर है, बिलीगिरी रंगनाथ है और आपका नागरहोल टाइगर रिजर्व है। राष्ट्रीय पार्क की बात करते हैं तो अंसी है, बन्नेरघट्टा है, बांदीपुर है, नागरहोल है और कुद्रेमुख है। इसके अलावा अगर मंदिरों की बात करते हैं तो मुरुदेश्वर का मंदिर, विरूपाक्ष का मंदिर, श्रृंगेरी का मंदिर, होयसालेश्वर का मंदिर और मुकामिका का मंदिर यहाँ पर आपको मिलेगा। एलिफेंट रिजर्व की बात करते हैं तो डांडेली और मैसूरू एलिफेंट रिजर्व यहाँ पर है। पक्षी विहार की बात करें तो घाट प्रभा, कुमार कोम, चुल्लान नुरमोर, थाटेकद सलीम अली, ये सारे पक्षी विहार आपको मिलेंगे कर्नाटक में। अब हम लोग इससे जुड़े हुए जो आपके परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण पॉइंट हैं उनको यहाँ पर डिस्कस करते हैं। तो पहले आप ध्यान रखेंगे कि इसरो के द्वारा अपने गगनयान मिशन के लिए जो ट्रेनिंग हब स्थापित किया गया है वह कर्नाटक के चित्रदुर्ग जिले में स्थापित किया गया है। मांड्या जो कि बंगलुरु से थोड़ी दूर स्थित एक क्षेत्र है, वहां पर पिछले साल लिथियम के 14,100 टन के भंडार प्राप्त हुए थे। तो ये आप ध्यान रखेंगे। एम बी नायडू यानी कि जो हमारे उपराष्ट्रपति हैं एम वेंकैया नायडू जी, उनके द्वारा कर्नाटक राज्य में Hubli Dharwad rapid transit system का उद्घाटन किया गया। ये प्रिंटिंग मिस्टेक है, तो यहाँ पर Hubli Dharwad rapid transit system का उद्घाटन किया गया। वरिष्ठ नागरिकों के लिए कर्नाटक की सरकार के द्वारा जनसेवक योजना को लॉन्च किया गया। बेंगलुरु में बाढ़, बारिश और तूफान के बारे में पूर्वानुमान के लिए मेघ संदेश नाम का ऐप लॉन्च किया गया। बेंगलुरु जो कि कर्नाटक की राजधानी है, यहाँ पर पिछले साल राष्ट्रीय बागवानी महोत्सव यानी कि नेशनल हॉर्टिकल्चर फेयर का आयोजन किया गया। राजनाथ सिंह ने बेंगलुरु में जो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड का मुख्यालय है, वहाँ पर लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर के उत्पादन हैंगर का पिछले साल उद्घाटन किया था। World line India digital payment 2020 जो रिपोर्ट आई थी, इसमें डिजिटल लेन देन में बेंगलुरु हमारा सभी शहरों में शीर्ष पर रहा था। बेंगलुरु जो कि कर्नाटक की राजधानी है, यहाँ पर पिछले साल विश्व उत्पादकता कांग्रेस के 19वें संस्करण का आयोजन हुआ था। तो ये प्रश्न भी पूछा जा चुका है, वर्ल्ड प्रोडक्टिविटी कांग्रेस ये आपके बेंगलुरु में आयोजित हुआ था। और किसानों के लिए कस्सिव इंडिया ऐप भी कर्नाटक की सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया। आगे बात करते हैं तो नेकर सम्मान योजना भी यहाँ पर लॉन्च की गई। केंद्रीय मंत्री सर्बानंद गौड़ा जी के द्वारा मूल्य निगरानी व संसाधन इकाई यानी कि price monitoring and resource unit की यहाँ पर स्थापना की घोषणा की गई। बेंगलुरु से महाराष्ट्र के बीच, महाराष्ट्र का जो सोलापुर है, यहाँ के लिए roll on roll off train रवाना की गई। कहाँ से? बेंगलुरु से महाराष्ट्र के सोलापुर के लिए roll on roll off train रवाना की गई। नाबार्ड के द्वारा स्वच्छता साक्षरता अभियान की शुरुआत कर्नाटक में की गई। कर्नाटक राज्य की जो सरकार है यानी कि यहाँ की जो कैबिनेट है, उनके द्वारा भाग्य लक्ष्मी योजना को मंजूरी दी गई। बेंगलुरु एयरपोर्ट से सिटी सेंटर को जोड़ने के लिए हाइपरलूप के साथ में यानी कि जो वर्जिन वर्जिन हाइपरलूप कंपनी है उसके साथ में समझौता किया है, यानी कि यहाँ से हाइपरलूप ट्रेन हमारी चलाई जाएगी। डब्ल्यू ई एफ यानी कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा जो new global policy road map for smart city आई है, उसमें बेंगलुरु को भी चयनित किया गया है। इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड के द्वारा बेंगलुरु में zero emission electric mobility mobility का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया, ये आप ध्यान रखेंगे। भारत में जो तेंदुओं की स्थिति रिपोर्ट आई थी 2018 की, उसमें सबसे ज़्यादा तेंदुओं के मामले में बेंगलुरु रहा है दूसरे स्थान पर। किस स्थान पे? दूसरे स्थान पर रहा है बेंगलुरु। और किसानों के लिए केनरा बैंक के साथ में मिलकर के अभी यहाँ पर फ्रूट्स पोर्टल को लॉन्च किया गया है। कहाँ पर? कर्नाटक में फ्रूट्स पोर्टल को लॉन्च किया गया है। फिर अगर हम आगे बात करें तो कचरे पर आधारित पहले पावर प्लांट की बिदादी में आधारशिला रखी गई। कहाँ पर? बिदादी में इसकी आधारशिला रखी गई। विधानसभा में गौ हत्या विरोधी एक कानून को यहाँ पर पास किया गया। सबसे जरूरी आप ध्यान रखेंगे कि भारत का जो पहला समुद्री थिएटर कमान है उसकी स्थापना कर्नाटक के करवार नेवल बेस में की जाएगी। केएल राहुल और मयंक अग्रवाल जो कि क्रिकेट के खिलाड़ी हैं, इनको कर्नाटक की सरकार के द्वारा एकलव्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया है।
हावरी रेलवे स्टेशन जो कि आपको कर्नाटक में मिलेगा, इसका नया नाम महादेवप्पा मैलारा रेलवे स्टेशन रखा गया। क्या नाम रखा गया? महादेवप्पा मैलारा रेलवे स्टेशन रखा गया। छठा, जो United Kingdom India Business Council की doing business in India report आई थी, जिसमें महाराष्ट्र रहा था पहले स्थान पे, उसमें कर्नाटक रहा है दूसरे स्थान पर। भारत का जो पहला चंदन संग्रहालय है वह कर्नाटक के मैसूरू में स्थापित किया जाएगा। मछुआरों के लिए कदालू ऐप को लॉन्च किया है कर्नाटक की सरकार ने। विजयनगर के नाम से इकतीसवां जिला बनाने की घोषणा की गई है कर्नाटक की सरकार के द्वारा। और चलिए नीचे कमेंट में जरा ये बता दीजिएगा कि जो ये विजयनगर के नाम से इकतीसवां जिला बनाएगी कर्नाटक की सरकार, वह जिला किस जिले से अलग करके बनाया जाएगा, तो ये आप नीचे कमेंट में बताएंगे। डीआरडीओ के द्वारा रुस्तम नाम का, रुस्तम टू नाम का जो हमारा ड्रोन है, यानी कि अनमैन्ड एरियल व्हीकल है, इसका अभी कर्नाटक के चित्रदुर्ग में परीक्षण किया गया और एक भारत श्रेष्ठ भारत में उत्तराखंड के साथ में इसको जोड़ा गया है। आगे अगर हम बात करते हैं तो हुबली रेलवे स्टेशन पर 1400 मीटर लंबाई की और 10 मीटर चौड़ाई के विश्व के सबसे लंबे रेलवे प्लेटफॉर्म का निर्माण किया जा रहा है। तो इसमें आप थोड़ा सा अपडेट कर लेंगे, इसकी लंबाई 1500 मीटर से ज़्यादा होगी। कितनी? 1500 मीटर से ज़्यादा होगी, जिसकी घोषणा अभी 2021 में की गई है। आपात मित्र नाम का एक मोबाइल ऐप भी कर्नाटक की सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया। साईसेक ने साइबर सुरक्षा स्टार्टअप के लिए हैक नाम के कार्यक्रम की भी शुरुआत की है कर्नाटक में। ऑनलाइन कोचिंग के लिए गेट सेट गो नाम के ऐप को यहाँ पर लॉन्च किया गया। मछुआरों के लिए कदालू ऐप को भी लॉन्च किया गया है कर्नाटक में। और भारत का जो पहला एकीकृत वायु एम्बुलेंस सेवा है उसे लॉन्च किया गया कर्नाटक में। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान रखेंगे कि जो इंटीग्रेटेड एयर एम्बुलेंस सर्विस है उसे लॉन्च किया गया है कर्नाटक में। हालांकि अगर आपसे समुद्री एम्बुलेंस सेवा के बारे में पूछा जाए तो वो लॉन्च किया है केरल ने, लेकिन वायु एम्बुलेंस सेवा ये लॉन्च किया है कर्नाटक ने। तो इस प्रकार से हमने कर्नाटक से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण पॉइंट थे उनको यहाँ पर डिस्कस कर लिया है। अब कल मैंने आपसे पूछा था कि जो सिटमैक अभ्यास होता है वह भारत किन देशों के साथ में करता है, तो ये हम करते हैं सिंगापुर और थाईलैंड के साथ में। किसके साथ? सिंगापुर और थाईलैंड के साथ में। और कल मैंने मिलिट्री अभ्यास जो पूरे 2020 में हुए थे उनकी वीडियो अपलोड कर दी थी, तो उसे अगर आपने नहीं देखा है तो ऊपर के आई बटन पर उसकी लिंक मिल जाएगी, तो वहां से आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं। और ये अभ्यास हुआ कहाँ पर था, तो ध्यान रखिएगा अंडमान सागर में इसका आयोजन किया गया था। आज के वीडियो से आपके लिए प्रश्न है, सतत विकास लक्ष्यों के लिए सॉवरेन बॉन्ड जारी करने वाला दुनिया का पहला देश कौन बना? तो इस प्रश्न का उत्तर आपको नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। I hope video आपको पसंद आया होगा। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत। और सबसे जरूरी, पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।